Good morning, welcome. Chapter number 9, Miscellaneous exercise, question number 4. Find the sum of the all numbers between the 200 and the 400 which is are divisible by 7. तो हमें पहले ये देखना पड़ेगा कि 200 के बाद कौन सा ऐसा नंबर है जो 7 से डिविजिबल है और हमारा लास्ट नंबर कौन सा है 400 से पहले। तो 200 के बाद कौन सा नंबर होगा स्टूडेंट, उसको फाइंड करने से और देखने से बढ़िया स्टूडेंट एक मेथड है कि आप 7 से 200 को डिवाइड करो, जो रिमाइंडर बचता है स्टूडेंट उसको 7 में से माइनस करके 200 में ऐड कर दो, वही आपका फर्स्ट टर्म ऑफ क्या होगा स्टूडेंट नंबर होगा। तो हमारा ये कितना आ जाएगा 203। लास्ट टर्म करने के लिए भी स्टूडेंट हमारे पास फॉर्मूला कि 400 को 7 से डिवाइड करो, जो आपका रिमाइंडर आता है स्टूडेंट उसको 400 में से माइनस कर दो, तो वो आपका लास्ट नंबर मिल जाएगा 399 स्टूडेंट। तो हमारा जो रिक्वायर्ड सम जो हमने फाइंड करना है वो 203, ये हमारे लिए फर्स्ट टर्म होगा, plus second term 210, plus 217 होगा third term, dash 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 319 student. ये हमारा फर्स्ट टर्म है स्टूडेंट, कॉमन डिफरेंस हमारा 7 होगा स्टूडेंट, और हमारा जो लास्ट टर्म है स्टूडेंट जिसको मैंने एल लिख दिया है, आप इसको ए एन भी लिख सकते हैं स्टूडेंट, तो ए, ए एन कह लीजिए स्टूडेंट, एल कह लीजिए, आपका 399 है। इस लास्ट टर्म से हम पहले ये देखेंगे कि 203 से लेकर 319 तक कितने टर्म हैं स्टूडेंट। तो उस टर्म को निकालने के लिए जनरल फार्मूला लगाएंगे अर्थमेटिक प्रोग्रेशन का, N H term is equal to A plus N minus के वन और डी। हमारे पास लास्ट टर्म 399 है, ए हमारे पास 203 है, एन हमें फाइंड करना है, ब्रैकेट क्लोज, और डी हमारे पास 7 है। 203 को हमने शिफ्ट किया राइट से लेफ्ट के पार्ट, तो साइन हो जाएगा 196 आ जाएगा, is equal to N minus के one bracket close seven implies that N minus one is equal to one ninety six upon seven. तो 28 is equal to N minus one आएगा, तो N is equal to 29 terms. It means 203 से लेकर 399 तक 29 टर्म्स है। अब हमें रिक्वायर्ड सम फाइंड करना है, तो यहाँ पे रिक्वायर्ड सम में फार्मूला हम कौन सा यूज करेंगे, जो सेकंड फार्मूला होता है सम का जिसमें लास्ट टर्म हम यूज करते हैं। तो S N is equal to N upon two bracket A plus के एल, तो एन की वैल्यू हमारे पास 29 अपॉन 29 है क्लास इलेवेंथ स्टूडेंट, ए हमारा फर्स्ट टर्म 203 है और लास्ट टर्म हमने एल कितना है 399। इसको ऐड करेंगे तो 602 आएगा, 2 से ये 301 बार कटेगा स्टूडेंट, 29 की 301 में मल्टीप्लाई करेंगे तो 8729 आएगा स्टूडेंट। तो I hope class eleventh student आपको मिसलेनियस का क्वेश्चन नंबर 4 भी बहुत अच्छे तरीके से आपको समझ में आएगा। अच्छे तरीके से आपको समझ में आता है स्टूडेंट तो आप लाइक्स करना, अपने दोस्तों को शेयर करना ना भूलें स्टूडेंट। अगर आपको कोई प्रॉब्लम भी होती है स्टूडेंट तो मैसेज बॉक्स पे आपकर जाकर प्रॉब्लम आप अपनी शेयर कर सकते हो स्टूडेंट। बट मैं बहुत सारे बच्चों को ये देखता हूँ कि वो प्रॉब्लम शेयर करने के का ना करके वो अपनी पर्सनल बात शेयर करते हैं, वो बहुत गलत बात है। एक अध्यापक के लिए सब बच्चे प्रिय हैं स्टूडेंट। वो सोचता है कि इजी से इजी तरीके से किस तरीके से क्वेश्चंस को समझाया जाए स्टूडेंट। ओके।